किया जाए।
भाई बीरेन जी, आप तो पावर कॉरिडोर के में बहुत रहते हो और बहुत चीज़ें कोई खबर भी आपको रहती है। मसला बताइए कि एक हफ्ते में तीन आईएएस अगर यूपी कैडर के इस्तीफा दे देते हैं तो ये तो बहुत बड़ी बात है। मीडिया में भी मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा इस चीज़ की चर्चा नहीं हुई। कारण क्या है कि ये तीन तीन लोग एक साथ इस्तीफा दे दिए हफ्ते भर में?
देखिए, ये इस्तीफा बताता है कि कुछ अफसरों में रीढ़ की हड्डी बची हुई है, बाकी में तो काफ़ी गल गई है। जो थोड़े बहुत अफसर हैं, दो चार परसेंट उनके अंदर बची थी, उन्होंने इस्तीफा देके अपना रास्ता किनारे लिया। रेणुका कुमार 30 जून को गई थी UTTAR PRADESH से, एक साल वो केंद्र में रह पाई और वहाँ मामला बना नहीं और उनको इस्तीफा देना पड़ गया, वापस भेज दिया। अभी उनकी नौकरी एक साल बची है। उनके पति भी केंद्र सरकार में पंचायती राज विभाग में सचिव हैं। लेकिन और जूथिका पाटणकर का आप देखिए, उनकी नौकरी अभी तीन साल है, चौबीस तक है, और उनको रखा है केंद्रीय सूचना आयोग में सचिव बनाकर, वहाँ कोई काम नहीं था। गोठलवाल का मामला ये जरूर है कि वो लीव पर थे और शायद कहीं विदेश में फिर, क्योंकि उनकी नौकरी अभी 18 साल बची है, 16 साल, 2038 में उनका रिटायरमेंट है, तो वो कोई ना कोई नौकरी तो करेंगे जरूर, ऐसे खाली तो बैठे नहीं रहेंगे। अब बात आती है यूपी की ब्यूरोक्रेसी की। बहुत बड़ी है, समुद्र की तरह है, दो चार लोटा अगर पानी निकल जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और ब्यूरोक्रेसी में एक चीज हमेशा रही कि भाई उनकी शान शौकत में कोई कमी ना आवे, चाहे खजाने पर चाहे जितना बोझ पड़े। तो सेवक के तौर पर भर्ती वाले होने वाले लोग मालिकों को भी पीछे छोड़ देते हैं व्यवस्था में। और जब से UTTAR PRADESH में बीजेपी की सरकार आई तब से ब्यूरोक्रेसी और बेखौफ हो गई और कई मामलों में उसने मंत्रियों को भी पीछे छोड़ दिया। पहले अपने यहाँ कहा जाता था, एक साहित्यकार ने कहा कि तुमहू लूटो हमहू लूटी, लूटे के आजादी बा, और सबसे ज्यादा वही लूटी जकरे तन पे खादी बा। लेकिन अब खादी वाले तरस रहे हैं और ये इधर मलाई काट रहे हैं। ये भी एक चेहरा ब्यूरोक्रेसी का है। जब इतनी बड़ी ब्यूरोक्रेसी है, 500 से ज्यादा अफसर है UTTAR PRADESH में, तो स्वाभाविक है कि बहुत सारे इसमें ईमानदार हैं, बहुत सारे बहुत बेईमान हैं, बहुत सारे लोग झुक जाते हैं, पैर भी छू सकते हैं, गिर जाते हैं राजनीतिक नेताओं के सामने। लेकिन जब ब्यूरोक्रेसी ये बात जान गई कि मंत्री हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तो वो पीडब्ल्यूडी से लेके स्वास्थ्य विभाग से लेके ऐसे तबादलों के भ्रष्टाचार ऐसे ही उजागर होते हैं और मंत्रियों के चिल्लाने के बाद भी उन पर कार्रवाइयाँ नहीं होती हैं।
आप ये देखिए कि आजकल UTTAR PRADESH की ब्यूरोक्रेसी में एक चर्चा है SPG प्रोटेक्शन की, जिसके पास SPG प्रोटेक्शन है वो लंबे समय तक नौकरी करेगा, वो लंबे समय तक मलाई खाएगा, अच्छे पद पाएगा, बड़ी बड़ी कुर्सियों पर रहेगा, चार पांच विभाग एक साथ भी पा सकता है।
हम्म। <laughs>
ये SPG प्रोटेक्शन हम लोग समझते थे दिल्ली में प्रधानमंत्री मंत्री को मिलता है, लेकिन UTTAR PRADESH में यहाँ एक अलग तरह की ये सुरक्षा है। सब आईएएस अफसर जानते हैं कि ये कौन सा प्रोटेक्शन है। और कहते हैं भाई कि
वीरेंद्र जी आप लाजवाब हैं भाई, वाह।
कहते हैं कि हर आदमी बेईमानी की तलाश में है और हर आदमी
पांडे जी तो पूंछ पकड़ रहे थे, आपने तो सींग ही पकड़ ली डायरेक्ट।
और हर आदमी ये चिल्लाता है कि बहुत बेईमानी है।
हम्म।
हमारे समाज में हर आदमी को बेईमानी की जरूरत भी है और वही शोर भी मचाएगा कि बेईमानी बहुत ज़्यादा हो रही है। अब आप देखिए कि राजस्व परिषद में कितनी लंबी लंबी सजा काट रहे हैं अफसर, पाँच साल छः साल, लोगों की सजा खत्म ही नहीं हो रही है, उनका कैरियर खत्म हो जा रहा है।
जी।
सचिवालय में तमाम ऐसे विभाग हैं जहां पर पाँच पाँच साल से आईएएस अफसर तैनात है, उनका कैरियर खत्म हो रहा है।
अरे आईएएस अफसरों की एक जो जेल है एपीसी शाखा, वहाँ बीसों आईएएस सड़ रहे।
ब्रजेश जी, नौजवान अफसरों के साथ साथ जो उम्र के, जो नौकरी के अंतिम पड़ाव में हैं, भाषा विभाग, सामान्य प्रशासन विभाग, एकीकरण विभाग, ये सब कहा जाए तो डंपिंग यार्ड हैं, वहां लाकर ढकेल दिया गया और फिर कोई पाँच पाँच दस दस साल नहीं पूछ रहा है।
हाँ। हम्म।
क्या गजब विचित्र स्थिति है, किस मनोदशा से लोग जी रहे हैं, किस मनोदशा से लोग इस नौकरी में आए थे।
पर यह भी तो काबिलियत है कि एक एक अफसर सोलह सोलह दस दस विभाग का चार्ज है। अब पांडे जी को जलन हो रही है, इस कारण ये चिल्ला रहे हैं, और कोई बात थोड़ी है।
पांडे जी ने बहुत सारी बातें साफ कही वो रहे हैं। देखिए मलाई जो नहीं, पांडे जी ईर्ष्यालु नहीं है, पांडे जी ईर्ष्यालु नहीं है।
ये तो ईर्ष्यालु हैं, दूसरे के देख के ईर्ष्या कर रहे हैं ये।
एक साहित्यकार ने लिखा है कि कौम के गम में डिनर खाते हैं हुक्काम के साथ, और रंज अफसर को बहुत रहता है मगर आराम के साथ।
जी।
तो उनको अपनी कोई सुविधा में कोई कमी ना आवे। अगर उनकी पोस्टिंग खराब हो गई तब आप देखिए पांच चार्ज वाले भी कैसे नाक रगड़ते हैं, कोई गली कूचा बचता नहीं है।
जी।
आज ब्रजेश जी नाग पंचमी है, आज तो सांप को भी दूध पिलाया जाता है।
ओहो, बहुत खतरनाक।
बहुत सारे आस्तीन में भी सांप बैठे रहते हैं, आज उनको भी बड़ी शुभकामना है इस नाग पंचमी की।
आजकल गाड़ी में पीछे की सीट पे भी सांप मिलते हैं, बहुत सावधानी की जरूरत
इस ब्यूरो इस ब्यूरोक्रेसी के तमाम सारे सांप, गोजर, बिच्छू, आज उनका भी सम्मान होना चाहिए।
जी।
तो पांडे जी ने वही किया है। आप देखिए कि कोई भी सरकार हो, चार पांच आईएएस अफसर ही चलाते हैं, बाकी तो सब आईएएस अफसर अपनी किस्मत को कोसते घूमते हैं।
हम्म।
जब मंत्री लिख दिया कि हमारा प्रमुख सचिव फोन नहीं उठाता, हमको बैठक में नहीं बुलाता, जानकारी नहीं देता, वो प्रमुख सचिव बने हुए हैं अपने पदों पर, डिप्टी सीएम लिख दे रहा है। तो आप देखिए जो चार छह लोग हैं, चाहे भूस रेड्डी हो, चाहे देवराज हो, चाहे सचिवालय में दो चार नाम हैं, यही सब अपना सरकार है, बाकी तो सब चीज़ें आ जा रही हैं, कोई पूछने वाला नहीं है।
जी।
अब बीजे बीजेपी सरकार में लोगों को इससे बढ़िया अफसरों को मौका कहाँ मिलेगा, जहाँ नेता से ज़्यादा अफसर का महत्व हो। ब्रजेश जी
जी कंक्लूड करें जी।
गिरने के बड़े फायदे हैं। एक साहित्यकार ने लिखा है, पतन से न मोच आती है न फ्रैक्चर होता है। कितने ही लोगों को मैंने कितने ही क्षेत्रों में गिरते देखा है, जो मौका देखकर कुछ लोग तो एकदम आड़े हो जाते हैं, न उन्हें मोच आती है न उनकी हड्डी टूटती है, सिर्फ धूल लग जाती है, और वह धूल सिर्फ कपड़ों पर लगती है, आत्मा पर नहीं लगती। इसी का नाम ब्यूरोक्रेसी है। बहरहाल अदम गोडवी साहब ने लिखा है, सुनिएगा, कि जिस्म क्या है, रूह तक सब कुछ खुलासा देखिए, आप भी इस भीड़ में घुसकर तमाशा देखिए।
जी।
और जो बदल सकती है इस दुनिया के मौसम का मिजाज, उस युवा पीढ़ी के चेहरे की हताशा देखिए। जल रहा है देश और बहला रही है कौम को, और किस तरह अश्लील है कविता की भाषा देखिए। और मत्स्यगंधा फिर कोई होगी किसी ऋषि का शिकार, दूर तक फैला हुआ है गहरा कुहासा देखिए।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत बहुत।